Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए बॉलीवुड इंडस्ट्री की कुछ और दिलचस्प स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद है। सत्तर के दशक में बनी थी सबसे बेहतरीन ये सस्पेंस फिल्में आज भी देखने पर होती है सिहरन। नंबर वन की बात करें तो कानून। कानून फिल्म साल 1960 में रिलीज हुई थी। बलदेव राज चोपड़ा इसके डायरेक्टर थे और फिल्म में अहम रोल निभाया था राजेंद्र कुमार, नंदा, अशोक कुमार, महमूद, शशिकला, जीवन और ओम प्रकाश ने। वहीं नंबर दो की बात करें तो चाइना टाउन। चाइना टाउन के डायरेक्टर शक्ति सामंत की ये फिल्म 5 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को रिलीज हुई थी। फिल्म में लीड रोल शम्मी कपूर और शकीला ने निभाया था। वहीं नंबर तीन की बात करें तो 20 साल बाद। 20 साल बाद फिल्म भी साल उन्नीस सौ बासठ में ही आई थी। वीरेन नाग की इस फिल्म में वहीदा रहमान और विश्वजीत चटर्जी ने काम किया था। नंबर चार की बात करें तो उस्तादों के उस्ताद अशोक कुमार, प्रदीप कुमार, शकीला, शेख मुख्तार की उस्तादों के उस्ताद साल उन्नीस में आई थी। इसे निर्देशक ब्रज ने डायरेक्ट किया था। नंबर पाँच की बात करें तो वो कौन थी? वो कौन थी में मनोज कुमार, साधना, प्रेम और परवीन चौधरी ने काम किया था। ये फिल्म साल 1964 में रिलीज हुई थी। वहीं नंबर छः की बात करें तो गुमनाम। डायरेक्टर राजा नवादे की साल 1965 में आई फिल्म गुमनाम में लीड रोल में मनोज कुमार नंदा, सॉरी, मनोज कुमार, नंदा, प्राण और महमूद अली नजर आए थे। वहीं नंबर सात की बात करें तो मेरा साया। मेरा साया साल 1966 की राज घोसला ने डायरेक्ट किया था। इसमें एक्टर साधना और सुनील दत्त ने लीड रोल प्ले किया था। वहीं नंबर दो की बात करें तो ज्वेल थीफ। ज्वेल थीफ साल उन्नीस सौ सड़सठ में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में देवानंद, अशोक कुमार, वैजयंती माला और तनुजा ने काम किया था। वहीं नंबर नौ और आखिरी फिल्म की बात करें तो आमने सामने। आमने सामने फिल्म भी उन्नीस सौ सड़सठ में ही रिलीज हुई थी। सस्पेंस से भरी इस फिल्म में शशि कपूर और शर्मिला टैगोर ने लीड रोल निभाया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.